हेलो दोस्तों मैं हूँ अमित अफोन रखने वीडियो में आपका स्वागत दोस्तों शौमी ने लॉंच किया था कल एक नया स्मार्टफोन जो है यहाँ पर रेडबी रेडबी नोट 9 और यहाँ पर मुझे लगा क्योंकि यह दोनों स्मार्टफोन आते हैं एक ही प्राइस पॉंट के उपर हम लों करते हैं इन दोनों स्मार्टफोन का एक कमपारिशन और आपको बताते हैं कि अगर आपके पास है 13,000 रुपए का बजेट तो आपको कौन सा स्म दोस्तों सबसे पहले अगर हम बात करते हैं यहाँ पर रियल में 6 की तो यहाँ पर आपको मिलता है 6.5 इंचेस का फुल एच्डी प्लेशन वाला डिस्पलेशन प्लस यहाँ पर आपको याद रखना है कि 13,000 के प्राइस पॉंट के उपर रियल में आपको आफर किया है 90 हर रिफ्रेश रेट जो जनरली आपको इस प्राइस पॉंट की किसी भी स्मार्टफोन में नहीं मिलता है वहीं पर अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर रेड्मी नोट 9 प्रो के अंदर आपको मिलता है 6.67 इंचेस का डिस्पलेश और यह भी काफी वाइबरेंट है फुल पर यहाँ पर रिएल में आफर करता है कॉनिको क्ला अगला ग्लास 3 का प्रोटिक्शन अगर हम बात करते हैं बात करते हैं प्राक्टिकल पर इफ उस यहां पर आप एक नया स्मार्टफोन खरीद रेट ईंच एर्मी जाता है यह स्पीश्विक एरिया जहां पर रियल में ग अगर। बात करते हैं दोनों smartphone की तो मैं यह compare шon area करूंगा दो अलग sections में यहाँ पर मेरे पास personally, Maya 64 megapixel wide angle lens उसी के साथ 8 megapixel ultrawide angle, 2 megapixel macro वही पर अगर हम बात करते हैं Redmi Note 9 Pro की तो वहाँ पर आपको मिलता है 48MP का वाइड एंगल लेंज, 8MP का अल्टरा वाइड एंगल लेंज, 5MP का मैक्रो और 2MP का डेप्थ सेंसर और अगेन यह रहे कुछ rare camera से खींचेवे camera samples जहाँ पर मुझे परसनली लगा कि Realme का smartphone बेटर परफॉर्म करता है Redmi Note 9 Pro के compilation में जिसके कारण Realme जीता है rare camera area के अंदर 1. इसके बाद अगर हम बात करते हैं selfies की तो दोस्तों यहाँ पर अगर आप notice करते हो तो clearly जो मेरा personal opinion है कि यहाँ पर Realme का camera completely छुप जाता है हलाग कि Xiaomi का clearly बीच में दिखता है but then अगर हम बात करते हैं नहीं सरफ camera placement की but actual camera samples की तो यहाँ पर मुझे लगा कि Redmi Note 9 Pro better काम करता है आपके selfies के लिए but then again it all depends कि आप किस तरह के photos लेना ज्यादा prefer करते हो कि आप ज्यादा selfies लेते हो क्या आप काफी ज्यादा videos record shoot करते हो या फिर photos shoot करते हो क्योंकि selfies के point of view से Xiaomi wins one point so यहाँ पर Redmi Note 9 Pro wins one point or Realme 6 in the front camera department अब चले दोस्तों हम बात करते हैं अगले area की जो है build और दोस्तों हमने already display के अंदर बात की थी इस phone के protection की but फिर से मैं बता देता हूं कि Realme 6 के अंदर आपको मिलता है Corning Gorilla Glass 3 का protection front में अगर पीछे की तरफ आपको मिल जाता है एक प्लास्टिक body अगर आप अपने हाथ से phone गिर जाता है बार बार देन I think plastic is good for you but अगर आप चाते हो कि glass body वारा फों तो यहां पर Redmi Note 5 Pro आपको offer करता है प्रेंट में और बाक में Corning Gorilla Glass 5 का protection और उसी के साथ में यहां पर दोस्तों Realme 6 का weight 191 grams जहां पर Redmi Note 9 Pro का weight 209 grams हालांकि इसके अलावा overall तो यहां पर I feel कि Redmi Note 9 Pro is a better option in terms of the overall build अगर बात करते हैं प्रोसेसर की तो यहां पर दोनों स्मार्टफोन के अंदर अलग अलग चिपसेट से यहां पर Realme 6 के अंदर Mediatek का Helio G90T चिपसेट है जो गेमिंग सेंट्रिक चिपसेट है वहीं पर अगर हम बात करते हैं Redmi Note 9 Pro की तो यहां पर आपको मिलता है यह फोंग गेमिंग अच्छा रहेगा नहीं देगा मतलब विच क्लिर मेंस कि आप लोग अपने स्मार्टफोन के जादा ज्यादा जैनरली प्रफर करते हो जिसके कारण मुझे लगा कि अगर बात करते हैं यहां पर यहां पर अगे बात करेंगे क्योंकि यहां पर रियल में आपको उफर करता है स्मार्टफोन अब चलिए दोस्तों हम बात करते हैं बैटरी की और यहां पर आपको जो चीज याद रखनी है अब कुछ वीडियो आपको लड़ी बनायता है चाजिंग को लेकर अलग पनाइंग स्मार्टफोन को तो यहाँ पर अगर आप देखो कि तो Realme आपको offer करता है 30W का charger out of the box वहीं पर अगर हम बात करते हैं Xiaomi की तो यहाँ पर सिर्फ 18W का charger आपको मिलता है जिसके कारण यहाँ पर comparatively आपको एक slower charging मिलेगी मतलब अगर हम बात करते हैं overall capacity की तो ज्यादा फरक नहीं है 15% का फरक है लेकिं charging speed बहुती ज्यादा अच्छी है Realme 6 की जिसका मैंने और वीडियो भी बनाया था कि फाइनल एलिया की जो है pricing और इन दोनों स्मार्टफोन की pricing equal है मतलब 4GB RAM 64GB storage की variant की pricing दोनों की same to same है लेकिन अगर आप expand करना चाहते हैं अपना budget अगर आप सोचते हो कि मुझे better RAM चाहिए better storage चाहिए तो यहाँ पर 6GB RAM औ 64GB का जो variant है उसकी pricing है 14,999 रुपे लेकिन यहाँ पर आपको याद रखना है कि 6GB 128GB का जो variant है Xiaomi का वहाँ पर आपको देने पढ़ेंगे 15,999 रुपे in fact at same price of 15,999 यहाँ पर Realme आपको offer करता है नहीं 6GB RAM बट 8GB RAM प्लस 128GB variant so basically अगर आप अपना budget बढ़ाते भी हो तो यहाँ पर Realme के अंदर आपको 6GB RAM के बदले में 8GB का variant मिल जाता है और overall काफी सारे जो हमने points अभी तक चेक किये थे जहाँ पर battery हो सकता है या फिर display या फिर अलग अलग factors उसके हिसाब से तो clearly यहाँ पर Realme आपके लिए बन सकता है एक better product मतलब smartphone खरीदने के लिए मतलब basically अगर आपका budget है 13,000 रुपए then I would say कि 13,000 रुपीज के लिए तो Realme 6 आपके लिए हो सकता है better smartphone खरीदने के लिए when compared to the Xiaomi's Redmi Note 9 Pro smartphone so यह था हमारा comparison दोस्तों आपने इस वीडियो के लिए काफी सरा camera samples देखे होंगे आप लोग बताए कि आपको कौनसे smartphone की camera samples बेटर लगे और आप क्या सोचते हो इन दोनों smartphones के बारे में और आपका जो भी feedback आप नीचे comment करना मत बूलिए यह था हमारा comparison इन दोनों smartphones को लेकर अगर आपको वीडियो पसंदे इस वीडियो को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब एक चैनल को कुछ ऐसे इंटरस्टिंग वीडियो के लिए मैं हूँ अमित्व मैं आपको मिलता हूँ हमारे अगले वीडियो में तब तक के लिए गुट बाई